देहरादून के ONGC चौक पर हुए भीशन सडक हाथ से के बाद अब शहर के सभी ट्रैफिक सिगनलों को रात बारह बजे तक चालो रखा जाएगा अभी तक रात पे 10 बजे ट्रैफिक सिगनल बंद कर इन्हें ब्लिंकिंग मोड अर्थात पीली लाइट पर चलाय जाता है रात के समय पुलिस इसकी निगरानी भी करेगी वरिश पुलिस अधीक शक देहरादून अजस सिंग ने बताया कि दून में अब रात बारह बजे तक ट्रैफिक सिगनल खुले रहेंगे इसके साथ ही हर चौक पर स्पीड ब्रेकर बनाये जाएंगे प्रतेक चौक पर स्पीड ब्रेकर बनने से दुरुगटनाओं की आशंका कम की जा सकती है होना कम रहे साथी साथ इसमें यह भी किया है भी रोट सेफटी कमिटी की बैटक में जिलातिकारी महोदे की अजस्दस्ता में हुई थी जिसमें ऐसे जगह जैबरा क्रॉसिंग जो मिट गए हैं रंबल स्टिप्स बागाने की बात हुई जहां पर या गाडियां जो है विभागों द्वारा किया जाना है जेप्रा लाइन फिर से बनाया जाना है रंबल स्टिप लगाई जाना है वह काम भी मुझे लगता है 15 से 20 दिन के अंदर सभी ऐसे चौक चौरहां पर यह बन जाएगा